नमस्कार इंडिया टॉप न्यूज में आपका स्वागत है ब्रेकिंग न्यूज फेफना थाना अंतरगत माल्देपूर मोर पर अस्थाय तोर पर संचालित बलिया भरॉली टेक्सी स्टेंड को लेकर अब विवाद उत्पन हो गया है दरसल आरोप है कि कुछ दबंग लोगो द्वारा स्टेंड को माल्देपूर मोर से 3-4 किलोमीटर दूर खोरी पकर गाव स्थित राम जान की मंदिर के परिसर में संचालित करना चाहते हैं बताया स्टेंड को हटाने के लिए राजनीतिक लाप के तहट यात्रियों की सुविधा के साथ खिल्वार करने का प्रयास किया जा रहा है बताया स्टेंड हटने से यात्रियों को न केवल परेशानी होगी बलकि आर्थिक रूप से भी बोजपनेगा टेक्सी स्टेंड संचालक विनोद कुमार राये ने बताया कि माल्देपूर मोह पर किसानों की अनुमती से किराय पर ली गई जमीन पर पाकिन की व्यवस्था है और यहां यात्रियों के लिए भी काफी सुविधा है बताया यह स्टैंग पूर्ग जिला अधिकारी के आदेश पर बहेरी स्थित कटहल नाले से माल्देपूर मोह पर संचालित करने का आदेश मिला था जो लगभग पांच वर्षों से संचालित है आरोप है कि दबंगों द्वारा खोरी पाकर मंदिर पर गारियों को रोग कर दबंगई की जाती है और विरोध करने पर दबंगई के साथ ही लाठी डंडे से लेस होकर मारने पीटने की धमकी देते हैं जिसे लेकर जिला अधिकारी को पत्रक सौप कर गुहार भी लगाई है वहीं जिला अधिकारी के द्वारा फेफना से चो को आदेश कर शांती बनाए रखने का आदेश है बावजूत कोई कारवाई नहीं हो रही वहीं समस्षा है कि हम लोग पहले बहरी में जो है हम लोग का इस्टेंड चलता तक जिसन में सहर से बाहर की इसले द किया अगया उस में हम लोगों मेंको थिला अधिकारी महदूडे के आदेश पर मार्दे पूर में सित्प आ कि दिया गया एपना इस्टेंड लोग चार्पान साल से यहां पे चला रहे हैं तहां से पारवली बलिया रशणा बलिया यही हम लोगा इस्टेंड है और कैसे सब्सक्राइब करें इंडिया टाप नीज चैनल और बेल आइकन दवाना ना बूलें इंडिया टाप नीज अपने छेत्र की खबरें सबसे पहले पाएं